हेलो एवरिवन वेलकम टू माइन चैनल नौर सेटेम्स अपना टारगेट क्या रहा है राजस्तान शियेचों और राजस्तान शियेचों के लिए मैं एपॉंटेट अकोर्टिंग टू सलेबस वीडियो बना रहा हूं ठीक है तो आज का टोपिक बहुत खास होगा अपना आज वीडियो देखे तो एक बार जुरूर मेरे प्लेडिस्ट में जाके चेचों राजस्तान आसान बासा में जो मैंने प्लेडिस्ट बना रखिए उसमें जरूर देखना आपके लिए बहुत ही हैलफ होगे अगर जिन परसन को पीडियो चाहिए तो मैं पूरी लाष्ट के अं आता है तो याद रखना अब आपको समझ में यह कोई बात ना मैं बताता हूं कि अगर आप अपनी कम्विकेबल जीतनी भी इंफेक्शन को कंट्रोल रखेंगे जैसे अपने क्या चल रहे है और कोविड से अपने बच्चके रखेंगे तभी तो अपनी क्या होंगे होगे ह दूसरा पॉइंट यह कह रहा कि इन्वार्मेंटल सेनीटेशन हंजी और शेफ वाटर वातापरण को सुद्ध और सवच से रखेंगे तभी तो अपनी क्या रहेंगे हेल्दी रहेंगे और तीसरा कहता है परसनल हाइजिन इंप्रूमेंट थू अपनी क्या रखेंगे नेक्स्ट क्यूशन अपना है कि अईरुवेदा एंड सिधाई सिस्टम मेडिशन केंबी इंटू एक्स्टेंशन है ना कब आया था तो याद रखना 1420 सी कंद्र आया था कौन कौन 1420 अईरुवेदा एंड सिधा सिस्टम है ना मेडिशन का ठीक है और लेके चलता हो ने क्या था ठीक है और नेस्ट किशना कि बहुर कमेटी वाज इन कंस्टिटूट रना बहुर कमेटी का कानून कब बनाता तो आपको याद रकना सन 1943 ठीक है सन 1943 कब सन 1943 और अब आप क्योंगे सर हमने तो कंफ्यूज करनी आपने क्योंकि कोई दिकतनी मैं आ रहा हूं किसके के लिए कंफ्यूज को क्लियर करने के लिए तो अब आपको होगे किसर हमने तो बहुर कमेटी का 196 पढ़ा था हां जी पढ़ा था वो कब था बहुर कमेटी बनी थी और यह क्या होता कानून पास हो था और बनी थी वन नाइटी फोर्टी शिक्स में अब एक यूशन यह बनता है कि बहुर कमेटी क्या है तो आप याद रखना बहु है दीवानी यह गलत वे में नहीं लेकर जाना यह एक ट्रिक है और अगर आ हमारे ट्रिक वाला वीडियो नहीं देखा हेल्थ प्रोग्राम वाला तो आप जरूर देखे कहां पर जागे प्लैलिस्ट में जागे नेक्स्ट कुशन पांच है कि CHEB स्टेंट फॉर हांजी CHEB की फुल फॉर्म पुचेंगे आपको किसमें राजस्तान शेचों में तो याद रखना डुक्त सब CHEB की स्टेंट है Central Health Education Bureau हांजी Central Health Education Bureau क्या है CHEB की स्टे यॉल िहां है किसकी पन्सेप्ट एर नेक्स्ट के असब्जेक्टिव इसेंस ओफिलिंग अनवेल्ट क्या होता है ठीग तो आपको सब्जेक्टिव होता है मैं यह यह से से होता है ठीक है next question है कि how many of dimension of health in there health के total कितने dimension होते है तो याद रखना community health officer health के total eight dimension dimension होते है कौन से वो आपने पटे थे ने बच्छे पने physically mentally socially है यह क्या health के dimension है ठीक है और next question है कि quantity and quality individual है ना इंटर पर्सनलेल्टी एंट extent is this involvement क्या होता है social health है ना जो समाजी ग्रूप से एक दूर्से ने क्या मिल के रहते है कौन से quantity or quality इंटर पर्सनल्टी जैना एक दूर्से से मिल के देना तो क्या कहता है social health के द्वारा ही रहते है और next है अपना कि theory of concept cause of disease क्या है तो आपको या रखना theory of concept cause of disease कहते है है counter gene theory क्या कहते है counter gene theory ठीक है next question अपना है कि हैंली coach postula explain क्या है तो जर्म थे द्वारा ही कौन किसने हैंली coach postulate explain है ठीक है जर्म थे द्वारा ठीक है और next question अपना है कि action which health action which health and progress of disease at its incipient stage and prevent of complication prevent of complication related to related to which of stage of prevention तो याद रखना secondary prevention है किसमें अभी आप काओ कि सर हमें समझ में नहीं आया क्योंकि आप इतने जल्दी बोल रहे हैं कोई बात नहीं मैं सलों बोलके बता देता हूं कि action which health the progress नहीं है एक progress disease aid incipient stage and prevent of complication अपनी को क्या complication हो रही है इसको prevent कर रहे है disease थो आगई सरीर के आदर पर बन तूंट इन sor problems से prevent कर रें जैसे एक लुर्ट का hypertension है अपनने क्या daily उसका बीपी monitoring कर चैनले कर रहे हैं अपने क्या complication सिख्रेमेंट कर रहे है ना तो इसको कौन से लिवल का प्रिवोंचिन होगा तो आपको याद रकना है ये सेकेंड़ी लेवल का प्रिवोंचिन होगा और नेक्ट क्यूच नंहीं कि दा एक्चुली लोच ओफ टेम выз और पार्ट ओप बॉड़ी ऑनाटोमी है और और अपरियेंशन ओफ दा फिजीकली फॉंक्सन अकर कर अकर अब करन सी क्वेट ऑफ डीजीज इज नोने इज ठीक है तो इंपेर्मेंट कलाता है किस में कि अनाटोमी लॉस हो गई गारिए बूटठी की लोस होगे कारिया तो क्या इंपिरमेंट क讲 लाता है ना इंपिरमेंट के ओपने या अपने पे हैं प कीपहले क्पाली क्या तक हो प्रकॉआ तहके ना क्या ठीक है नेक्स्ट कुशन अपना है कि क्या है कि दा ट्रेंड मिड लेवल हेल्थ वरकर हां जी मिड लेवल हेल्थ वरकर वाज ब्रोडली इस एक्सपेक्टेड टू अना मिड लेवल हेल्थ वरकर क्या है मिड लेवल हेल्थ वरकर सीचो साथ होता है सीचो साथ होता है तो वह क यह विदियो नाम से बोलता है क्या मीड लेवल हेल्ट वर्कर तो आपको याद रखना शेचो साब क्या कहते हैं मीड लेवल हेल्ट वर्कर ठीक है यह से चोप की दूसरी डेपिनेशन आई होप आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा और थोड़ा सा बोरिंग टोपिक है अगर आपकी इसको किसी को पीडियो चाहिए तो मैंने पहले भी बताया था हमारे नंबर है मेरे 963696115 और इस पर आप वोट्सों मेसेज कर देना पीडियो का मीनिमम चार्जाबल है जो भी आप चार्ज देना चाहों सर्दान सर्दे सकते हो और आपको पीडियो बेह जीडियो आपका चार्जार जग्टक चार्चारर्स किते हैं जापको सकते हैं मीकला उे तो मैंने उन जिच जोड़ किस सकते हो फर रापको Patienten है किती है हैं unknown थारा झापक?